दोस्तों नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। कक्षा बारह 2024 समाजशास्त्र। इस वीडियो में 2024 के समाजशास्त्र का ऐसा माडल पेपर है जो आपको बोर्ड एग्जाम 2024 में छियानवे परसेंट से लेकर संतानवे परसेंट नंबर दिलाएगा। तो देखिए समाजशास्त्र का मॉडल पेपर यूपी बोर्ड 2024 कक्षा बारह, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट, पूर्णांक सौ। निर्देश, निर्देश को पढ़ना, निर्देश पर ध्यान देना अति आवश्यक है। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित पंद्रह मिनट तक आप ध्यानपूर्वक प्रश्न पत्र को पढ़ेंगे और रणनीति बनाएंगे किस प्रकार प्रश्नों को हल करना है, किन प्रश्नों को पहले हल करना, किस प्रश्नों को बाद में। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उनके सामने दिए गए। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। कितने नंबर का प्रश्न है उनके सामने लिख दिया गया। प्रश्न संख्या एक से दस तक बहुविकल्पी प्रश्न है, यानी चार उत्तर दिए रहेंगे, एक उत्तर सही रहेगा। प्रश्न संख्या ग्यारह से बीस तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिनका प्रत्येक उत्तर लगभग पच्चीस शब्दों से देना होगा। प्रश्न संख्या इक्कीस से छब्बीस तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिनका प्रत्येक उत्तर लगभग पचास शब्दों में देना है। प्रश्न संख्या सत्ताईस से उनतीस तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जिनका प्रत्येक उत्तर लगभग एक सौ पचास शब्दों में देना है। ते हुए निर्देश अब हम लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले बहुविकल्पी प्रश्न। तो देखिए बहुविकल्पी प्रश्न नोट चार विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक समुदाय नहीं है? निम्न में से कौन एक समुदाय नहीं है? हिंदू है, मुस्लिम है, जनजाति ये भी एक समुदाय है, लेकिन भीड़ एक समुदाय नहीं है, क्योंकि भीड़ एकाएक इकट्ठा होती। समुदाय जो होता है एक निश्चित एरिया में निश्चित संबंधों के द्वारा बंधा हुआ व्यक्तियों का समूह होता है। तो हिंदू, मुस्लिम, जनजाति ये सब क्या है समुदाय, लेकिन भीड़ समुदाय नहीं है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत, यानी 2011 के अनुसार भारत में ग्रामीणों की जनसंख्या प्रतिशत में कितनी है, ये प्रश्न है। और ये चार विकल्प आपके सामने एक दो तीन चार दिए, कौन सा सही है? तो इसमें से पहला है छप्पन दशमलव अस्सी प्रतिशत, दूसरा है अड़सठ अड़सठ दशमलव अस्सी प्रतिशत। तो विकल्प दो ही सही है आपका। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले बहुविकल्पी प्रश्नों पर। तो देखिए अगला बहुविकल्पी प्रश्न जो आपके सामने आ रहा है वो देखिए आपका ये बहुविकल्पी प्रश्न है। तीसरा, परिवार वे कारखाने हैं जहां मानव व्यक्तियों का उत्पादन होता है, यह किसकी उक्ति है? परिवार वे कारखाने हैं जहां मानव व्यक्तियों का उत्पादन होता है, यह किसकी युक्ति है? James M G Smith, D H J Morgan, G P Murdock, T Parsons. तो ये जो युक्ति है ये है टी पार्सन्स का है। चौथा विकल्प आपके सामने है, सही है। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? चार विकल्प हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती, इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इन्होंने नहीं किया था ब्रह्म समाज की स्थापना। तो तीसरा विकल्प सही है, राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अब अगला प्रश्न जो है आपके सामने, सामाजिक विकास का सूचक कौन सा नहीं है? सामाजिक विकास, सोशल डेवलपमेंट का क्या इंडिकेटर, कौन सा इंडिकेटर नहीं है? स्वास्थ्य में उन्नति, जीवन यापन में गुणवत्ता में उन्नति, जीवन यापन में गुणवत्ता में उन्नति, शिक्षा में उन्नति, इनमें से सभी। या स्वास्थ्य में उन्नति होता तब समाज का विकास होता, जीवन यापन में गुणवत्ता की उन्नति होती तब भी विकास है समाज का, शिक्षा में उन्नति, यानी तीनों, यानी इसमें से सभी। चौथा विकल्प आपका सही है। अब हम आपको लेकर चल रहे हैं अगले विकल्प की तरफ। उपनिवेश का संबंध, उपनिवेश का रिलेशन किससे है? साम्राज्यवाद से, पूंजीवाद से, समाजवाद से, साम्यवाद से। चार विकल्प आपके सामने, तो इसमें से पहला विकल्प ही सही है, साम्राज्यवाद से उपनिवेश का संबंध होता है। उपनिवेश के द्वारा ही साम्राज्यवाद को बनाया जा सकता है। सातवां प्रश्न है, भारत में आधुनिकीकरण का प्रमुख कारण। भारत में आधुनिकीकरण का प्रमुख कारण औद्योगिकीकरण, नगरीकरण, पश्चिमीकरण, इसमें से सभी। तो सातवां का सही विकल्प है औद्योगिकरण, नगरीकरण भी है, पश्चिमीकरण भी है, यानी इसमें से सभी है। अगला प्रश्न है, भारत में पंचायत राज व्यवस्था की कौन सी व्यवस्था लागू? भारत में पंचायत राज व्यवस्था की कौन सी व्यवस्था लागू? एक स्तरीय नहीं, द्विस्तरीय नहीं, त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू है। ठीक है, जिले पर और ब्लॉक पर और ग्राम में, तो ये त्रिस्तरीय होता है, इसी को त्रिस्तरीय कहा जाता है।
नौवां प्रश्न है, 1918 में सर्वप्रथम मजदूर संघ ट्रेड यूनियन की स्थापना किसने की थी? VP Wadia, Mahatma Gandhi, M N Roy, Ambedkar ji. तो नौवां का पहला विकल्प सही है। तो हम जानते हैं नौवां का जो पहला विकल्प है वीपी वाडिया, वीपी वाडिया यही सही विकल्प है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन भौगोलिक पर्यावरण का तत्व है? निम्न में कौन भौगोलिक पर्यावरण का तत्व है? भौगोलिक पर्यावरण, धर्म नहीं भैया, विश्वास नहीं, वर्षा हाँ, तीसरा विकल्प सही है। तो आपके हुए बहुविकल्पी प्रश्न। अब हम आपको लेकर चल रहे हैं अन्य प्रश्नों की तरफ। अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न। ये मॉडल आपको 2024 के बोर्ड एग्जाम में अधिक से अधिक नंबर दिलाएगा। पूरा वीडियो देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अति लघुत्तरीय प्रश्न 10 प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न तीन-तीन नंबर के हैं, जिनका आंसर उत्तर आपको 25 शब्दों में देना है। 25 या कुछ कम भी हो सकता है, थोड़ा बहुत अधिक भी हो सकता है, लेकिन प्रयास रहे कि 25 के अंदर ही प्रश्नों का आंसर मिल जाए। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, ग्रामीण समुदाय की किन्हीं दो मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो देखिए, ग्रामीण समुदाय की दो मुख्य प्रमुख विशेषताएं। तो पहला है, ग्रामीण समुदाय में धर्म और परंपराओं से आने वाली नियमों पर अधिक ध्यान दिया जाता है। जो ग्रामीण समुदाय हो, समुदाय होती है वो धर्म पर ज़्यादा विश्वास करती है। परंपराओं जो पीढ़ियों दर पीढ़ी परंपराएं आ रही हैं उनको निभाना अपना कर्तव्य समझते हैं ग्रामीण। ग्रामीण समुदाय में संयुक्त परिवार पर विशेष बल दिया जाता है। ग्रामीण समुदाय में संयुक्त परिवार पर विशेष बल दिया जाता है, जिसमें माता-पिता एवं उनके बच्चे सम्मिलित होते हैं। ग्रामीण समुदाय एक परिवार के साथ रहता है, उसमें माता-पिता, भाई-बहन, बाल बच्चे उनके और नाती पोते सब सम्मिलित होते हैं। उनका एक मुखिया होता है जिनके निर्देश पर पूरा परिवार चलता है। ते हुए ग्रामीण समुदाय की मुख्य दो विशेषताएं। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, मराठीवंशी परिवार से आप क्या समझते हैं?
तो देखिए बारहवां प्रश्न का आंसर आपके सामने। ऐसे परिवार जिसमें वंश परंपरा माँ के नाम से चलती है, माँ के बाद उसकी सबसे बड़ी पुत्री परिवार का नेतृत्व करती है, अर्थात माता से पुत्रियों के वंशनाम मिलते हैं। देखिए हमारे समाज में प्राय पितृसत्तात्मक परम वंश परंपरा का नाम सुनेंगे, यानी पिता के बाद उसके बड़े बेटे, उसके बाद फिर उसके बड़े बेटे, इस प्रकार से वंश परंपरा चलती है। वही मुखिया होते वही मालिक होते हैं। लेकिन यहाँ पर है मातृवंशी परिवार, ऐसे परिवार जिनमें वंश परंपरा माँ के नाम से चलती है, माँ ही सर्वोच्च होती है। माँ के बाद उसकी सबसे बड़ी जो पुत्री होती है वही परिवार का नेतृत्व करती है, यानी माता के नाम से वंश नाम चलता है। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, तीन तीन नंबर के प्रश्न चल रहे हैं। सामाजिक विषमता से, सामाजिक विषमता से क्या अभिप्राय है? तो देखिए सामाजिक विषमता का आंसर आपको मिल रहा है। पूरा वीडियो देखिएगा, मित्र दोस्तों को शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करना न भूलें। किसी समाज में प्रत्येक व्यक्ति की स्थिति एक समान नहीं रहती। किसी समाज में, कोई भी समाज हो, प्रत्येक व्यक्ति की जो पोजीशन है, स्थिति है, एक समान नहीं रहती। हर लोगों का जीवन स्तर अलग अलग होता है। लोगों का जो जीवन स्तर होता है अलग अलग होता है। कुछ लोगों के पास धन, संपत्ति, शिक्षा, शक्ति, वैभव जैसे साधन अधिक होते हैं। कुछ लोगों के पास जमीन होती है, संपत्ति होती है, शिक्षा, शक्ति है, वैभव है, और कुछ लोगों में इनका अभाव होता है, और कुछ लोगों में क्या होता है, ये सब नहीं पाया जाता है, गरीबी होती है। इसे ही सामाजिक विषमता कहते हैं। इस प्रकार का जो समाज होता है तो उस प्रकार के समाज को हम क्या कहते हैं कि समाज में सामाजिक विषमता है। अगला प्रश्न है, समुदाय क्या है, कम्युनिटी क्या है, समुदाय क्या है। तीन नंबर के प्रश्न चल रहे हैं। तो देखिए समुदाय के बारे में, समुदाय उन व्यक्तियों का एक विशिष्ट समूह है। समुदाय क्या है? उन व्यक्तियों का एक विशिष्ट ग्रुप है जो एक निश्चित भौगोलिक सीमाओं में निवास करते हैं, जो एक निश्चित भौगोलिक सीमाओं में निवास करते हैं। इनके प्रत्येक सदस्य एक विशेष संबंधों द्वारा आपस में संगठित रहते हैं। इनके जो प्रत्येक member, every member is related to organise by relation, यानी इनके जो मेंबर होते हैं एक विशेष संबंधों द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं। ये लोग परस्पर सहयोग के द्वारा अपने अधिकारों का प्रयोग करते हैं। ये लोग क्या करते हैं, परस्पर सहयोग के द्वारा जो उनके अधिकार होते हैं, जो उनके कर्तव्य होते हैं, उन्हीं के द्वारा ये क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं, अपने कर्तव्यों अधिकारों का उपभोग और उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, साक्षात्कार से आप क्या समझते हैं? What is the interview, what is the meaning of interview? तो देखिए, साक्षात्कार से, साक्षात्कार एक व्यवस्था होती है, एक सिस्टम होता है। साक्षात्कार इंटरव्यू क्या होता है, एक सिस्टम होता है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए, किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए आमने सामने बातचीत तथा उसकी प्रतिक्रिया करते हैं। जो इंटरव्यू है एक पद्धति है, व्यवस्था है जिसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए आमने सामने बातचीत तथा उसका प्रतिक्रिया करते हैं। इसमें उत्तरदाता की भावनाओं, विचारों और दृष्टिकोणों अर्थात व्यक्तित्व का अध्ययन किया जाता है। अब जैसे कोई नौकरी होती है तो उसके लिए विशिष्ट व्यक्ति का यदि हमें चुनाव करना है तो वो सबसे अलग कैसे है, उसके बारे में जब तक हम उसका इंटरव्यू नहीं लेंगे, साक्षात्कार नहीं करेंगे, वो योग्य है कि नहीं, उसकी योग्यता उस पद के लिए है कि नहीं, तो इस प्रकार की जो व्यवस्था होती है उससे हम क्या कहते हैं, साक्षात्कार कहते हैं। अब अगला प्रश्न जो आपके सामने है, औद्योगिकरण के दो प्रभाव लिखिए। औद्योगिकरण के दो प्रभाव, तो देखिए सोलहवां प्रश्न का आंसर आपको मिल रहा है। सभी प्रश्न तीन तीन नंबर के, पूरा वीडियो देखिए। औद्योगिकरण के फलस्वरूप प्रति व्यक्ति आय तथा राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। ये औद्योगिकरण का ही परिणाम है कि प्रति व्यक्ति के आय तथा राष्ट्रीय आय दोनों में वृद्धि होती है। यदि प्रति व्यक्ति के आय में वृद्धि होती है तो उससे राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी, जो आर्थिक विकास का परिचारक है। जो आर्थिक विकास का क्या है, परिचायक है। औद्योगिकरण से राष्ट्र के सामाजिक आर्थिक ढांचे में आमूलचूल परिवर्तन होता है। यह औद्योगिकरण ही है जिससे राष्ट्र मजबूत होता है, उनका इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होता है, सामाजिक आर्थिक ताने बाने मजबूत होते हैं। तो इसी को हम औद्योगिकरण करें कहेंगे। अब अगला प्रश्न है जो सत्रहवां आपके सामने है, सामाजिक परिवर्तन को स्पष्ट कीजिए। सत्रहवां प्रश्न तीन नंबर का, सामाजिक परिवर्तन को स्पष्ट कीजिए। मानवीय संबंधों, व्यवहारों, संस्थाओं, प्रथाओं, कार्यविधियों में होने वाला बदलाव जिसे सामाजिक संरचना में परिवर्तन होता है, उन्हें सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। मानवीय संबंधों, व्यवहारों, संस्थाओं, प्रथाओं जो कि समाज में सब रहती हैं, कार्यविधियाँ कार्यविधियाँ जो होती हैं समाज का होने वाला बदलाव, होने वाला चेंजिंग, जिसमें सामाजिक संरचना में जो सामाजिक संरचना है, स्ट्रक्चर है, उसमें चेंज होता है, उन्हें हम सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति के किन्हीं तीन प्रभावों का वर्णन कीजिए। हरित क्रांति के किन्हीं तीन प्रभावों का वर्णन कीजिए। तो देखिए तीन तीन नंबर के प्रश्न चल रहे हैं। हरित क्रांति से देश में खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि हुई। यह हरित क्रांति का ही प्रभाव था कि देश में खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि हुई, देश खाद्यान्न के प्रति आत्मनिर्भर हुआ। हरित क्रांति के कारण कृषि में नवीन उपकरणों, हरित क्रांति का ही यह इफेक्ट है कि कृषि में, एग्रीकल्चर में ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, ट्यूबवेल आदि का प्रयोग किया जाने लगा। ये हरित क्रांति का ही रिजल्ट है कि उसमें नवीन उपकरणों जैसे ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, ट्यूबवेल इत्यादि का प्रयोग किया जाने लगा। किसानों की आय बढ़ने से उनके सामाजिक एवं शैक्षिक स्तर का विकास हुआ। हरित क्रांति का ही प्रभाव है कि किसानों की सामाजिक एवं शैक्षिक स्तर बढ़ा। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, वैश्वीकरण के लाभ क्या क्या हैं? वैश्वीकरण के लाभ क्या क्या हैं? तो देखिए वैश्वीकरण के लाभ, वैश्वीकरण देश की अर्थव्यवस्था के दीर्घकालीन औसत विकास दर को बढ़ाने में मदद करती है। वैश्वीकरण देश की अर्थव्यवस्था के दीर्घकालीन औसत विकास दर को बढ़ाने में मदद करती है। संसाधनों की आवंटन क्षमता में सुधार होता है, उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार होता है। वैश्वीकरण में होता क्या है? वैश्वीकरण में हर देश का सामान हर देश में बिकता है, हर देश का सामान, एक देश का सामान दूसरे देशों में आ सकता है। हर देश की कंपनियां दूसरे देशों में अपने उद्योगों को स्थापित कर सकते हैं, उत्पादन कर सकते हैं, उसी को वैश्वीकरण कहते हैं। इससे क्या होता है, जिस देश में नई कंपनियां आती हैं वहाँ के रोजगार में वृद्धि होती है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि होती है, संसाधनों का जो आवंटन होता है उसमें सुधार होता है, लोगों का जीवन स्तर उठता है, सामाजिक विकास होता है। ते हुए वैश्वीकरण के लाभ। अब देखिए दलित से आप क्या समझते हैं? दलित से आप क्या समझते हैं? तीन नंबर के प्रश्न चल रहे हैं। अत अति लघुत्तरीय प्रश्न है, दलित से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, दलित का शाब्दिक अर्थ होता दबाया हुआ। दलित का शाब्दिक अर्थ होता दबाया हुआ। इसके अंतर्गत वे व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह आता है। इसके अंतर्गत वे व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह आता है जिनका शोषण और उत्पीड़न हुआ हो, जिनका शोषण किया गया हो, उत्पीड़न किया गया हो, जो शक्तिशाली होता है, जो उच्च जातियां होती हैं। सामाजिक व्यवस्था में इन्हें अस्पृश्य माना जाता है। सामाजिक व्यवस्था जो हिंदू समाज का, उसमें अस्पृश्य यानी इन्हें अस्पृश्य का मतलब इनको छुआ नहीं जाता है, इनको निम्न श्रेणी का समझा जाता है। हिंदू समाज में सबसे निचले पायदान में आने वाली जातियों को दलित कहा जाता है। हिंदू समाज में जो सबसे निचले पायदान पर अशिक्षित, अविकसित जातियों को दलित कहा जाता है, जिनका शोषण समय समय पर लोग करते रहे, लेकिन अब वो स्थिति नहीं है। अब हम चलते हैं आपको लेकर के लघु उत्तरीय प्रश्न पर। प्रत्येक प्रश्न यहाँ पर आपको मिलेंगे छः नंबर के। इन प्रश्नों का आंसर आप अपने से तैयार कीजिए, क्योंकि board एग्जाम में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, आपको अच्छे से अच्छे नंबर दिलाएंगे। आप इन प्रश्नों का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने बुक से, नोटबुक से, टीचर के सहयोग से, या आने वाले दिनों में मैं इसका फुल वीडियो डालूंगा। तो देखिए, भारत में तीव्र जनसंख्या वृद्धि के कारणों का उल्लेख कीजिए, छः नंबर। आधुनिक भारत की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, सॉरी, आधुनिक बाजार की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। भारतीय समाज में धर्म के महत्व की विवेचना कीजिए। भारतीय समाज में धर्म के महत्व की विवेचना कीजिए। सांस्कृतिक विविधता से आप क्या समझते हैं? छः छः नंबर के प्रश्न है। सामाजिक विविधता से आप क्या समझते हैं? भारतीय प्रजातंत्र पर टिप्पणी लिखिए। भारतीय प्रजातंत्र पर टिप्पणी लिखिए। पचास शब्दों में आंसर देना है। आधुनिक समय में संचार के लोकप्रिय सा, साधनों पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। आधुनिक समय में, मॉडर्न युग में संचार के लोकप्रिय साधनों पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। तो ये छः छः नंबर के प्रश्न छः हैं और सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। अब हम आपको लेकर चलेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो आठ नंबर के हैं। तो देखिए, सेलेक्टेड दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो board एग्जाम 2024 में आने वाले हैं। तो पूरा वीडियो देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ये आपसे अनुरोध है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, यहाँ पर तीन दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं और प्रत्येक आठ आठ नंबर के हैं, लेकिन इसमें आपको दो विकल्प दिया रहेगा, या तो यह करिए या तो यह करिए। तो इन प्रश्नों को जरूर तैयार करिए, board एग्जाम 2024 में आने वाले प्रश्न हैं और ये प्रश्न आपका इंतजार कर रहे हैं कि इन प्रश्नों को खूब लिखिए, खूब तैयार कीजिए अपने नोटबुक्स, गाइड्स और टीचर की मदद से माल्थस की जनसंख्या सिद्धांत की विवेचना कीजिए। माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की विवेचना कीजिए, अथवा या तो यह करिए आठ नंबर का, अथवा परिवार से क्या तात्पर्य है इसके विभिन्न कार्यों को समझाइए। परिवार से क्या तात्पर्य यानी अर्थात परिवार किसे कहते हैं, इनके विभिन्न कार्य जो हैं उनको आप समझाइए। आठ नंबर का है। इन दोनों में से आप एक ही करेंगे, यदि यह आ रहा है तो अच्छी प्रकार से ये करेंगे, अन्यथा इसको करेंगे। अब देखिए अट्ठाईसवां प्रश्न, जनजातियों से आप क्या समझते हैं, भारतीय जनजाति समस्याओं के कारण की विवेचना कीजिए। जनजातियों से आप क्या समझते हैं या जनजातियां किसे कहते हैं, भारतीय जनजाति समस्याओं के कारण, समस्याओं के कारण की विवेचना कीजिए। इनकी समस्याएं क्या हैं, उनके कारण क्या हैं, समस्याओं के कारण क्या हैं, उनकी विवेचना कीजिए। अथवा शोध परियोजना क्या है, शोध परियोजना क्या, शोध परियोजना के प्रमुख चरणों की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। आठ नंबर के प्रश्न यह कर सकते हैं, दोनों आएगा तब भी आपको एक ही करना होगा। और क्योंकि तीन प्रश्न हैं दीर्घोत्तरी में, इनका जो आंसर आप लिखेंगे डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, एक सौ पचास शब्दों में लिखना है। ये प्रश्न आपके सामने, सामाजिक परिवर्तन में भारतीय संविधान की भूमिका का विवेचन कीजिए, की विवेचना, विवेचना कीजिए। सामाजिक परिवर्तन में भारतीय संविधान की भूमिका का विवेचना कीजिए। अथवा भूमंडलीकरण, उदारीकरण एवं भारतीय उद्योगों में परिवर्तन को स्पष्ट कीजिए। तो ये आपके हुए कुल तीन प्रश्न। अथवा है तो इसका अर्थ होगा या तो ये या तो ये, जो अच्छी प्रकार आप तैयार कर सकें। ये बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए महत्वपूर्ण है। नमस्कार।